राजस्थान की राजनीति के जादूगर और राजस्थान के गांधी कहलाने वाले अशोक गहलोत फिलहाल हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि पूर्व में मुख्यमंत्री रह चुके हैं और हाल ही में कांग्रेस के नए रणनीतिकार की तरह उभरे हैं। बहुत सारे आपके लिए बातें अब हम जो जगह जगह घूम के आए, गहलोत साहब आपसे पूछना चाहेंगे कि बहुत पोस्टर्स देखे जिसमें हुआ कि बदल रहा है राजस्थान, बदलेगा राजस्थान। आज जब चुनाव प्रचार एकदम अंतिम छोर पर खड़ा है तो कितना बदलेगा राजस्थान सात तारीख को या ग्यारह तारीख को, क्या उम्मीद की जाए?
देखिए, पूरी रास्ते में कहीं भी जाओगे तो आपको जनता ने मान मान बना लिया है कि सरकार कांग्रेस की लानी है और वसुंधरा जी के शासन का अंत करना है, क्योंकि पिछली बार 163 सीटें मिले थी इनको, एक सौ तिरसठ सीटें मिली। तो जनता की आशा है, अपेक्षा में पानी फेर दिया वसुंधरा जी ने। पाँच साल लापरवाही बिताए, पाँच साल में कोई जनसुनवाई नहीं, किसी से मिली नहीं और कहीं सेक्रेटरी में रुकी नहीं राजस्थान के अंदर पाँच साल में, बल्कि पिछली बार भी नहीं रुकी थी। बड़े बड़े महलों में रुकना, बड़ी होटलों में रुकना, फाइव स्टार होटलों में, वहाँ जो आम आदमी जाके मिल नहीं सकता, इनको घुस नहीं सकता। तो जनता में आक्रोश है भाई पाँच साल आप आपने ऐसे बिता दिए और हमारी तमाम योजना जो थी अच्छी वो सबको बंद कर दिया इन्होंने। रिफाइनरी आ रही थी, ब्रॉडगेज आ रही थी आदिवासियों में, मेट्रो आ रही थी, बांध बन रहा था, कोच फैक्ट्री आ रही थी। ये हुआ क्यों? करौली और टोंक में तो हम रेल ला रहे थे। ये तमाम योजनाओं को ठप करने का तुक क्या था इनका? इनके पास कोई जवाब नहीं है। इसलिए क्या नॉन इशू इशू बना के राजनीति करना चाहते हैं ये लोग।
दिल्ली के जो भी नेता तमाम आ रहे हैं, पूरी कैबिनेट यहाँ लगी हुई है, और खासतौर पर अगर प्रधानमंत्री मोदी की बात करें तो अब वो ये कह रहे हैं कि जो काम पैंसठ सालों में कांग्रेस ने नहीं किया वो पांच सालों में वसुंधरा सरकार ने किया है। क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, ये तो एक जुमले की तरह है। पंद्रह लाख रुपए आएंगे खाते में, कह दिया जुमला है हमारा। अच्छे दिन आएंगे, ये भी जुमला हो गया। ब्लैक में लेके आऊँगा मैं विदेशों से, एक रुपये लेके नहीं आए, वो भी जुमला हो गया। दो करोड़ लोगों को रोजगार देंगे, वो भी जुमला हो गया। और वसुंधरा जी ने कहा पंद्रह लाख नौकरी दूंगी मैं राजस्थान में, वो भी जुमला हो गया। तो ये जुमले हैं खाली, कोई दम नहीं है। जनता को अब हंसी आती है इनके ऊपर। जिस मुल्क में आज़ादी के बाद में एक सुई नहीं बनती थी, बिजली क्या होती लोगों को पता नहीं था, तो कहाँ से कहाँ शुरू करे, कहाँ पहुँचा मुल्क पूरे आज विश्व के आ, मुल्कों के बराबर इक्वल आगे खड़ा हुआ ऐसे हो गया है।
गहलोत साहब अब इस चरम पर आ चुके हैं, कांग्रेस और बीजेपी दोनों ही अपने पूरी ताकत झोंक चुकी है। आपसे एक सवाल करेंगे, आप अब देश के नेता हो चुके हैं बिल्कुल कांग्रेस में, विकास की बात, दोनों ही पार्टियों की बात हो रही है, विकास का मुद्दा आता है लगातार, पाँच साल में चार साल विकास का मुद्दा रहता है, कोई भी पार्टी ऑपोजिशन भी विकास की बात करती नहीं हुआ। अंततः ये सारी जो इलेक्शन आते आते जाति और इन तमाम चीजों पे इर्द गिर्द हो जाता है, इसको कैसे देखते हैं आप, ये कितना सही है? अब विकास के मुद्दे छोड़कर सिर्फ जातिवाद, चाहे टिकट वितरण की बात हो, तमाम चीजें।
इसीलिए जनता इनको सबक सिखाएगी। जो सत्ता में पार्टी होती है उसकी जिम्मेवारी बनती है अपनी उपलब्धियाँ बताए, कोई काम नहीं हुआ तो बताए क्यों नहीं हुआ और आगे वो क्या करना चाहते हैं। इसके इर्द गिर्द कैंपेन होता है चुनाव का। विपक्ष तो आरोप लगाएगा इनके ऊपर, इनकी जिम्मेवारी वो अपनी उपलब्धि बताए, क्योंकि पाँच साल कुछ काम किए ही नहीं तो क्या उपलब्धि बताए। तो ये जो जाति की, पांति की, वर्ग की, धर्म की बात करते हैं, कभी मंदिर को लेकर आ जाते हैं, कभी हनुमान जी की जाति की बात करने लग जाते हैं। तो लोग वही हिंदू समाज के लोग भी समझ गए हैं कि इनके मुद्दे जो हैं वो बेतुके हैं और ये राम मंदिर और सब बातें करते हैं खाली चुनाव जीतने के लिए करते हैं।
लेकिन गहलोत साहब, आपके मैनिफेस्टो में भी और राहुल गांधी जी के भाषण में भी गोत्र, गाय, तमाम चीजें आ रही हैं, मोदी जी के जो कास्ट के बारे में पूछा जा रहा है, माता पिता, तो ये दोनों ही पार्टियां काम कर रही हैं।
नहीं, हम लोग तो देखिए हमारे नेता कोई कमेंट करते हैं, कोई स्पीच देते हैं, संदर्भ हटा देते हैं और उसकी व्याख्या कर देते हैं। उस कमेंट की व्याख्या करने के उनको क्या अधिकार है? जो कमेंट हुआ वो तो रिकॉर्ड के अंदर है, टीवी के अंदर भी है, ये मतलब निकाल देते हैं और उसको जनता को भ्रमित करते हैं चुनाव जीतने के लिए, जैसे गुजरात में किया इन लोगों ने, ये करते रहते हैं।
मतलब निकालते हैं उसका,
पर जनता अब इनकी असलियत समझ चुकी है, अब इनकी झांसे में नहीं आने वाली है।
गहलोत साहब, ऋण माफी की बात की राहुल गांधी जी ने कि 10 दिन का, 9 दिन का इंतजार कीजिए, 10 दिन ऋण माफ हो जाएगा। अब बीजेपी ने भी उस लाइन को ले लिया है, मैनिफेस्टो में भी काफी कुछ चीजें जो नहीं कर पाए, जिस पे विपक्ष ने आरोप भी लगाए, मैनिफेस्टो में वो तमाम चीजें आ गई हैं। हताशा है या वो कॉन्फिडेंस है उनका कि वो सरकार वापस ला रहे हैं, क्योंकि सट्टा मार्केट से लेकर तमाम जो चीजें हैं वहां पे बीजेपी की सरकार वापस से, मतलब जो नंबर्स हैं वो बनते हुए दिख रहे हैं, और आप नंबर्स के बादशाह माने जाते हैं, आप इसलिए पूछ रही हूँ आपसे।
देखिए, इनका नंबर गेम फेल हो चुका है, क्योंकि जनता में बहुत भयंकर आक्रोश है और इतना भयंकर है वसुंधरा जी के प्रति और सरकार के प्रति। अब मोदी जी आए चाहे अमित शाह जी आए, कोई कुछ डैमेज कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। डैमेज हो चुका है इनका और डैमेज बना रहेगा। लोगों को गुस्सा तभी निकलेगा तब एक बार वो कांग्रेस को सत्ता में देखना चाहते हैं, तब मालूम पड़ेगा सबक सिखाओ, इन्होंने पाँच साल अन्याय अत्याचार क्यों किया जनता के साथ में, ये उनका मानना है।
पांच राज्यों में चुनाव है और आपके ऊपर तो जिम्मेदारी पांचों राज्यों की है, जाकर आपने तमाम चीजें भी की। पांच राज्यों में चुनाव तो है, लेकिन चाहे छत्तीसगढ़ हो, मध्य प्रदेश हो, लग रहा है जैसे चुनाव केवल राजस्थान में है। पूरी बीजेपी और पूरी कांग्रेस राजस्थान में अपने आप को झोंक चुकी है और शुरुआत से ही कांग्रेस कॉन्फिडेंट थी कि हम कहीं आए ना आए, राजस्थान में जरूर आएंगे। राजस्थान के लिए ऐसी क्या बात?
राजस्थान के अंदर कुशासन था वसुंधरा जी का,
मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में नहीं था।
नहीं वहाँ तो पहले से था, पर यहाँ जो स्थिति बनी तो पूरे देश के लोगों को विश्वास है भी राजस्थान तो सिरमौर है, कांग्रेस कामयाब होगी यहाँ पर और कामयाब होके रहेंगे हम लोग।
एक सवाल कल अमित शाह जी ने फर्स्ट इंडिया के इंटरव्यू में उनसे पूछा गया कि कितना फायदा है जब कांग्रेस अपने लीडरशिप कौन रहेगा मुख्यमंत्री वो नहीं साफ कर पाई है, तो उनका ये मानना है कि कांग्रेस ये मान चुकी है कि हम सरकार नहीं बना रहे, इसलिए उन्होंने लीडरशिप के बारे में तय ही नहीं किया।
ये भी जुमला है, ये भी जुमला है, कोई मायने नहीं रखता इन बातों से। उनको को अपने घर संभाले, सत्तर दिन तक ये अपना अध्यक्ष तय नहीं करवा पाए, इतने झगड़े इनके अंदर, ये क्यों बात करते हैं कांग्रेस में कौन मुख्यमंत्री बनेगा कौन नहीं बनेगा, वो हम सब घर संभाल लेंगे। हमारे पार्टी में बहुत अनुशासित पार्टी है, जो हाईकमान तय करेगा चुनाव के बाद में सबकी राय क्या है, जनता क्या चाहती है, वर्कर क्या चाहता है, एमएलए क्या सोचते हैं, उसके आधार पर फैसले होंगे। कोई झगड़ा नहीं होने वाला है, सब मिलकर फैसला करेंगे।
गहलोत साहब, गुजरात चुनाव हुआ और उस चुनाव से एक स्पार्क कांग्रेस में देखने को मिला। उस चुनाव के बाद देश की जनता भी मानती है कि राहुल गांधी जी के अंदर जो मोमेंटम आया, कांग्रेस पार्टी की बात करें मोमेंटम, वो आपके तमाम चीजों को संभालने के बाद आया। राजस्थान में से लेकर तमाम जगह आप संभाल रहे हैं, आपकी भूमिका क्या है राजस्थान में भी और पूरे देश में, ये सब जानना चाहते हैं, क्योंकि जब हम गली गली घूमे तो वहां पर कांग्रेस या भाजपा की बात नहीं होती है, गहलोत सरकार की बात होती है। आपकी भूमिका समझना
ये, ये, ये मेरी सौभाग्य है कि जनता अगर बात मेरे बारे में करती है, क्योंकि हमारी दो बार गवर्नमेंट रही थी, दोनों बार हमने चैलेंज स्वीकार किया। एक बार अकाल सूखे का लगातार तीन साल पड़ता रहा, शानदार काम करके दिखाया यहाँ पे। दूसरी बार भी अच्छे गवर्नेंस दी, अच्छे विकास के काम हुए, आज तक लोग याद करते हैं पूरे प्रदेश के अंदर। जहाँ तक सवाल है कि गुजरात में और मेरी भूमिका, मेरी भूमिका जो होनी चाहिए प्रभारी महामंत्री वही रही थी। राहुल गांधी जी ने अपना दमखम दिखाया पूरा, पूरे उन्होंने बस यात्राएं करी, पूरे गुजरात को एक मैसेज दे दिया कि उनकी सोच क्या है, असली सोच क्या है। इंटरेक्शन वहाँ पे हुए, राजकोट में हुआ, सूरत में हुआ, बड़ौदा में हुआ, जहाँ जहाँ भी हुए इंटरेक्शन, शानदार तरीके से उन्होंने सबको इम्प्रेस किया वहाँ पर। और ये कहा कि बीजेपी आरएसएस की विचारधारा देश में है, वो रहेगी, वो रखें अपने पास में, हम नहीं चाहेंगे वो ख़त्म हो। हमारी विचारधारा, हमारी नीति, हमारे कार्यक्रम जो हैं वो देश के इंटरेस्ट के अंदर है। उस पर हम चाहेंगे कि देश एक रहे, अखंड रहे, हम अपनी नीतियों में लेके चलते हैं। हम उनकी तरह नहीं कहते हैं कांग्रेस मुक्त भारत बना दो, ये हम घमंड उनके पास रहने दो, ये उनकी सोच है। और वो भी कहते हैं कि घृणा की नफरत की राजनीति नहीं हो, हिंसा की राजनीति नहीं हो, राजनीति प्रेम से करो, उस प्रेम से हराओ आगे वाले को, ये उनकी सोच है। उस सोच को हम आगे बढ़ा रहे हैं।
गहलोत साहब, आप जन जन के नेता, आपकी पहुंच है, लोग आपसे मिल पाते हैं। सर्वे मीडिया भी करती है, सर्वे पार्टी भी करती है, और मीडिया के सर्वे और पार्टी के सर्वे में आपकी भूमिका राजस्थान में आई है। जब ये पता है या लोग ये मान रहे हैं कि गहलोत सरकार आनी चाहिए, गहलोत मुख्यमंत्री बनने चाहिए, तो ऐसा क्यों है कि पार्टी क्लीन स्वीप कांग्रेस कर सकती है अगर आपका नाम अनाउंस हो जाता, तो ऐसा क्यों नहीं किया जा रहा? इसकी वजह क्या है, हम और दर्शक सब जानना चाहते हैं।
देखिए, कांग्रेस में आज़ादी के बाद में कभी भी चुनाव के पहले चेहरा घोषित नहीं किया है, ये हमारी परंपरा रही है। तो उस परंपरा का अगर तोड़े हैं कहीं पर तो और राज्यों में फ़र्क पड़ता है। तो राहुल गांधी जी और हाईकमान ने तय किया कि पहले चुनाव के पहले, आज तक परंपरा रही नहीं, पहले कोई चेहरा डिक्लेयर करें तो क्यों डिक्लेयर करेंगे वो? जब हमें आपस में अंडरस्टैंडिंग है कि हम सब मिलकर चुनाव के मैदान में जा रहे हैं, चुनाव जीत के आएंगे, जीतने के बाद प्रक्रिया चलेगी और पार्टी हाईकमान तय करेगी किसको कहाँ पर उपयोग हो सकता है। हम चाहेंगे हमारी पार्टी झंडा बुलंद वापस देश के अंदर हो, राज्यों में हो, उसमें किस व्यक्ति की क्या भूमिका है लीडर की, चाहे राज्यों में हो तो वो निभाएंगे, केंद्र में तो वो निभाएंगे, ये खुली किताब की तरह बात है।
गहलोत साहब, सरप्राइज है, इसमें दो सवाल हैं। एक ये कि सरकार आएगी उसके बाद विधायक दल की बैठक होगी फिर तय होगा, या एक ये कि आला कमान तय कर चुके हैं, उन्होंने पत्ते नहीं खोले हैं अपने।
नहीं नहीं नहीं, वो पत्ते कभी ऐसी बात होती नहीं है। विधायकों से बात करते हैं, उनकी राय भी लेते हैं, प्रदेश की जनता क्या चाहती है, वर्कर क्या सोचता है, उसके बाद वो देखते हैं कि पार्टी में किस किस लीडर का, किस नेता का उपयोग कहाँ ज़्यादा ठीक होगा पार्टी के इंटरेस्ट के अंदर।
प्रक्रिया होगी पूरी।
आज हम पार्टी में दिल्ली में ही हमारे 44 आए हुए हैं लोकसभा के अंदर, यहाँ 21 पे आ गई पार्टी। तो हमें इस बात की चिंता होनी चाहिए कि हम सब मिलके पार्टी को वापस देश हित के अंदर कैसे उनका झंडा बुलंद करें। ये देश हित में है। आज देश को कांग्रेस की जरूरत है, कोई माने या नहीं माने, आज हर समझदार व्यक्ति कहता है कांग्रेस मजबूत होना देश की आवश्यकता है। उसी थीम को लेकर हम चलना चाहते हैं। हमें सब कुछ मिला है पार्टी से। मैं 5 बार मेंबर पार्लियामेंट बना हूँ, 3 बार मैं केंद्रीय मंत्री बना हूँ इंदिरा जी के साथ में, राजीव गांधी जी के साथ में, नरसिम्हा राव जी के साथ में, 3 बार मैं प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष बना हूँ, 34 साल की उम्र में बन गया, प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष बन गया। 2 बार मैं बना हूँ मुख्य महामंत्री या इस आज मैं बैठा हुआ हूँ, और 10 साल मुख्यमंत्री रहा। तो बिना मांगे मुझे सब पद मिले। मैंने सिर्फ एक बार 77 टिकट मांगा असेंबली का, उसके अलावा मैंने आज तक कुछ मांगा ही नहीं है पार्टी से। बिना मांगे अगर मुझे दिया सब कुछ, तो मैं क्यों कहूँ कि मुझे आप ये पद दो या ये पद दो, मेरे लिए पद अब प्रायोरिटी नहीं रही है। कोई पद मेरी ज़िंदगी में प्रायोरिटी नहीं रही है। मेरे ज़िंदगी में यह है कि पार्टी का झंडा बुलंद कैसे, उस पर मैं कहाँ उपयोग हो सकता हूँ, ये तय हाईकमांड खुद करेगा।
गहलोत साहब, बीजेपी और खासतौर पे राजस्थान सरकार और भारतीय जनता पार्टी, ये दो अलग-अलग दिखे चुनाव में जो शुरुआत की, राजस्थान सरकार अलग दिखी और बीजेपी पार्टी यानी कि केंद्र और राज्य में डिफरेंसेस दिखे। उसके बाद चीज़ें ठीक हुई, जो हुआ शुरुआती में टिकट वितरण से पहले जो तमाम चीज़ें हुई प्रदेश अध्यक्ष के मसले के बाद से, उसका कितना फायदा मिला है कांग्रेस को जब दिल्ली और प्रदेश में जो दूरियां दिखी उससे?
नुकसान प्रदेश को भी हुआ, इनके आप में बनती नहीं थी, पाँच साल तक आप में बातचीत भी नहीं होती थी। अब जाके आप झुक के प्रणाम कर रहे हो, पटा रहे हो अमित शाह जी को, नाराजगी पुरानी ख़त्म हो जाए। मैंने कहा अगर आप ये वसुंधरा जी, आप ये अहम घमंड की बजाय महारानी की तरह नहीं रहती, इतना झुके प्रणाम तो आप जनता को करती, अगर पूरे प्रदेश जनता को, मतदाताओं को करती, जो माई बाप है हमारे लोकतंत्र में, वो जिताते हमें और घर भेजते हैं। तो आज आपकी स्थिति ये नहीं बनती जो आज बन गई है। हर घर के अंदर गुस्सा है वसुंधरा के प्रति, वो नहीं होता।
तो गजेंद्र सिंह वर्सेस मैडम दिखा आपको इस पूरे मामले में, खासतौर पे जोधपुर में, गजेंद्र सिंह शेखावत वर्सेस सीएम वसुंधरा राजे?
वहाँ वो, वो उनका घर का मामला, मैं उसे कोई मतलब नहीं बना। जोधपुर की उपेक्षा जो करी वसुंधरा जी ने, मारवाड़ की उपेक्षा करी, इसको मारवाड़ कभी माफ़ नहीं करेगा, क्योंकि कभी होता नहीं है। हम लोग सरकार बनाई, हाड़ौती हो या झालावाड़ हो, बारा हो, हमने कभी सोचा भी नहीं था कि वहाँ काम रुकने चाहिए। इन्होंने हमारे सब काम रोक दिए। वहाँ पर सड़कें टूटी पड़ी है, सीवरेज सिस्टम कॉलेप्स हो गया है, पानी, बिजली, शिक्षा, स्वास्थ्य सब में तकलीफ आ रही है, करप्शन बढ़ गया है, पुलिस सुनती नहीं थी, दिन दहाड़े डकैती होती लग गई, एक दुकानदार को मार दिया, कोई सरकार ने परवाह नहीं करी। मतलब जोधपुर को लावारिस छोड़ दिया इसने, मुख्यमंत्री ने खुद ने। तो जब खुद ने छोड़ दिया तो नीचे वाले अधिकारी डरते हैं, ज़्यादा काम करके दिखाएंगे तो मुख्यमंत्री नाराज हो जाएगी। तो ये तमाम तरीके से पाँच साल निकले हमारे, लोग बहुत दुखी थे, अब लोग खुल के बाहर आ रहे हैं और जम के वोट करेंगे कांग्रेस पक्ष में।
अक्सर होता है कि मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान जब प्रदेशों में विधानसभा चुनाव होते हैं तो उसमें लोकल मुद्दे ज़्यादा होते हैं। हाल ही में कर्नाटक में जब चुनाव हुआ तब भी नेशनल मुद्दों को ज़्यादा रखा गया। अभी भी चाहे राहुल गांधी जी का भाषण हो उसमें टारगेट पे मोदी जी रहते हैं, और चाहे पीएम का भाषण हो तो उसमें राहुल गांधी जी रहते हैं। ये चुनाव जो विधानसभा के हैं ये राहुल वर्सेस पीएम हो चुके हैं और आप इनको अलग तरीके से देखते हैं, ये जानना चाहेंगे।
नहीं, कोई वर्सेस कुछ नहीं होता है, वो अपनी बात कहते हैं, हम अपनी बात कहते हैं, वो वो अपनी टीम के साथ घूमते हैं, हम अपनी टीम के साथ घूमते हैं, हम भी जाते हैं लोकल मुद्दे उठाते हैं।
लोकल मुद्दों से ज़्यादा पीएम को
वो तो जब राहुल जी खुद होते हैं मान लीजिए, तब नेशनल लेवल पॉलिटिक्स भी होती है साथ के अंदर, क्योंकि मोदी भी आ रहे हैं, अमित शाह जी आ रहे हैं, तो स्वतः ही वो बात भी करनी पड़ती है। वरना हम लोग तो लोकल मुद्दे बात करते हैं, हम तो इनसे कहते हैं आप भी लोकल मुद्दे पे आओ, आप विकास पे आओ, आप उपलब्धि पे आओ, आप खाली आप जुमलेबाजी मत करो, ये मेरा मानना है।
कुछ दो चार सवाल आपसे बस और करेंगे कि आपने पहले जब चुनाव हुए तब आपने अलग तरीके से अलग भूमिका में रहे होंगे, आप आप सीएम कैंडिडेट भी थे और तमाम चेहरा थे। अब आपका रोल बिगर लेवल पे हो गया है, आप उम्मीदवारी तो लोग देखते ही हैं, लेकिन उसके अलावा आप मुखिया के रूप में भी देखते हैं। ये चुनाव कितना अलग रहा पुराने 2008, 2013 या उससे पहले 2003 से जो भी चुनाव हुए, ये ये चुनाव कितना अलग देख रहे हैं आप?
अलग क्या देखना है, चुनाव चुनाव होता है, रणनीति बनती है चुनाव जीतने के लिए और सब मिलकर चुनाव लड़ते हैं। इस बार माहौल हमारे पक्ष के अंदर है, बहुत भयंकर भारी भारी हमारी विजय होगी, ये मैं कह सकता हूँ आपको।
आखिरी सवाल, आपका आंकड़ों के जादूगर हैं, किस आंकड़े पर कांग्रेस अभी खड़ी है?
देखिए, ये बीजेपी वाले पचास के नीचे रहे तो आश्चर्य नहीं करना चाहिए, पाँच आस पास रहे तो कोई आश्चर्य नहीं करना चाहिए।
और बाकी जो तीन राज्य,
अमित अमित शाह जी ने जो कहा था ना 150 हमारा मिशन होगा गुजरात में, वो फेल हो गए वहाँ पर। यहाँ कह रहे हैं वन वन एटी हमारा मिशन है। अब कहने के बाद में कोई नेता ने वो मिशन जबान में ला ही नहीं रहे हैं, इतने बैकफुट पे आ गए, उनको मालूम है हम हारने जा रहे हैं।
अशोक गहलोत, जिनके लिए हम पहले भी बता चुके हैं कि वो राजस्थान के गांधी माने जाते हैं, जन जन तक उनकी अप्रोच है और जो प्रदेश की जनता है वो उनको आसानी से मिलकर बातचीत कर चुकी है। और यही जो सीधा साधारण व्यक्तित्व है उनका, यही उनकी यूएसपी है। हमारे साथ बात करने के लिए फर्स्ट इंडिया पे मौजूद थे अशोक गहलोत। अधिकांश राज्यों में, पांच राज्यों में से अधिकांश राज्यों में सरकार बनाएंगे और राजस्थान में तो बहुमत हासिल करके सरकार बनेगी। देखना ये दिलचस्प होगा कि मुख्यमंत्री कौन होता है। कैमरा पर्सन मुकेश के साथ अदिति नागर, फर्स्ट इंडिया, जयपुर।